शाम की छोटी मोटी भूख के लिए आज बढ़िया सा स्नैक्स तैयार करते हैं। Hello friends, welcome to RD cooking. मैं हूँ पूनम और आज बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया सा स्नैक्स तैयार करेंगे जो कि बचे हुए चावल का यूज़ करके ये मैंने बनाया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, क्रंची और इतनी ज़्यादा टेस्टी कि आपको मैं क्या बताऊँ। आप ये आवाज़ सुन सकते हो, है ना, बढ़िया सी क्रिस्पी। तो ज़रूर आप इसको ट्राई करें, बहुत पसंद आएँगी। पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, चाहे तो धनिए की चटनी के साथ, चाहे तो बच्चे सॉस के साथ इसको खा सकते हैं। और बनाइएगा ज़रूर, पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। यहाँ मेरे पास बचे हुए चावल हैं, लगभग डेढ़ कटोरी जितने चावल हैं। अब इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा मैश कर लेते हैं। आप ये मैश करने का काम चाहे तो मिक्सर में डाल के कर सकते हो, मैं यहाँ हाथ से ही इसको मैश कर लेती हूँ। थोड़ा सा इसको मैश कर लेंगे। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी से ये स्नैक्स तैयार हुए हैं हमारे, बहुत पसंद आएँगे आपको। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ बॉयल्ड आलू, तो चार छोटे से आलू हैं बॉयल्ड वाले, उसको अच्छे से मैश करके मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। साथ ही फ्लेवर्स ऐड करेंगे, जैसे कि हरी मिर्ची है, दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, अदरक है आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसको ग्रेट कर लिया है, थोड़ी सी बारीक कटे हुए धनिए और कड़ी पत्ते हैं बारीक कटे हुए। कड़ी पत्ते बच्चों को ज़रूर आप खिलाएं, अभी से खिलाइए, बच्चों के बाल जो है हेल्दी बने रहेंगे। कड़ी पत्ते ज़रूर आप स्नैक्स में शामिल कीजिए बच्चों के, ऐसे तो खाएंगे नहीं बच्चे, तो किसी न किसी ज़रिए आप कड़ी पत्ते उनको खिलाइएगा ज़रूर, उनके बाल जो है ना बहुत ही अच्छे बने रहेंगे हमेशा के लिए। इसलिए मैं अक्सर कड़ी पत्ते यूज़ करती हूँ, चाहे स्नैक्स हो या कुछ खाना बना रहे हो, सब्ज़ी बना रहे हो, थोड़े से कड़ी पत्ते उसमें ज़रूर आप इंक्लूड कीजिए। यहाँ फ्लेवर के लिए आमचूर मैं ऐड कर रही हूँ, तो एक छोटा चम्मच मैंने डाल दिया। थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए डाल लेते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला जस्ट दो पिंच जितना, और थोड़ी सी लाल मिर्ची, कश्मीरी वाली लाल मिर्ची, ज़्यादा तीखी नहीं है, लाल मिर्ची आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं इसमें। ये ब्रेड क्रम्स है, लगभग दो स्लाइस मैंने ब्रेड की ली थी, उसको मिक्सर में पीस लिया, ये ब्रेड क्रम्स इसमें डाल दिए। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल दीजिए इसमें। चावल में भी नमक रहता है तो आप थोड़ा सा नमक संभल कर डालिएगा, लगे तो बाद में आप थोड़ा सा टेस्ट करके देख सकते हो। चलिए सबको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और एक आटे की तरह इसका बना लेते हैं। बहुत ही अच्छे से इसको मिला लीजिए मैश करते हुए, सारी चीज़ें जो अच्छे से मिक्स हो जाए और बहुत ही बढ़िया सा हम अपना नाश्ता बना सकें। इतना टेस्टी नाश्ता है कि आप एक बार बनाओगे बार बार बनाने का मन करेगा। बच्चे खुद ही बोलेंगे कि मम्मा ये बना के दो, बहुत पसंद आया ये। तो चलिए बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है, इसको रखते हैं साइड में, बाकी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक कप पोहा लिया है, मोटा पोहा है, पतला पोहा भी चलेगा। इसको पीस कर इसका पाउडर बना लेते हैं। तो ये देखिए पाउडर जो है बनकर तैयार है पोहे का। इसको एक बोल में निकाल के साइड में रख देते हैं। यहाँ मैंने कटोरी में लिया है गेहूं का आटा, दो चम्मच बड़े चम्मच भर के गेहूं का आटा है। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेते हैं, जस्ट दो पिंच जितना, और पानी डालते हुए इसका एक घोल तैयार करेंगे। एक स्लरी सी बना लेंगे, पतली सी स्लरी रहेगी जो कि हम अपनी जो टिक्कियाँ बना रहे हैं ना उस पर हम इसकी कोटिंग करेंगे। तो बहुत ही पतली सी ये कोटिंग बनेगी।
मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है, चाहे तो आप मैदे की भी आप कोटिंग कर सकते हो इस पर तो गेहूँ के आटे की जगह आप मैदा ले लो। और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसकी स्लरी बनानी है पतली सी बिल्कुल। ये देखिए मैंने पतली सी स्लरी बनाई है है ना? पतली। <laughs> चलिए अब टिक्कियाँ बनाना शुरू करते हैं। हाथ पे ऑयल लगा लिया और आप जो शेप देना चाहो टिक्की को दे सकते हो। आज मैं डिफरेंट डिफरेंट शेप की टिक्कियाँ बना रही हूँ। तो ये सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ ट्रायंगल शेप बना के किस तरह ट्रायंगल शेप आप बना सकते हो। तो बच्चों को ना अलग अलग शेप बनाकर दोगे ना तो बच्चे बहुत खुश हो जाएँगे। प्लेट में जब डिफरेंट शेप की टिक्कियाँ मिलेगी ना उनको तो देखने में ही उनका लगेगा, अरे बाप रे, इतना बढ़िया सा नाश्ता है। तो खाने में तो वैसे ही बहुत बढ़िया और दिखने में भी वो बहुत मस्त लगेंगे। तो ट्रायंगल हो गया, ये मैं बना रही हूँ सिलेंड्रिकल शेप। आप कोई भी शेप बना सकते हो या मेरी तरह सारे शेप्स आप बना के बढ़िया से बच्चों को खिलाइए, बच्चे बहुत खुश हो जाएँगे। चलिए अब मैं ओवल शेप बना लेती हूँ, जो कि नॉर्मली हम टिक्कियों में अक्सर बनाते हैं ना ओवल शेप। और आप चाहो तो इसके अंदर ना चीज़ भी भर सकते हो। पहले आप मिक्सचर हाथ में ले लो, उसके अंदर चीज़ डाल दो और फिर आप कोई भी शेप उसका बना लो। तो बच्चों को जैसे अगर चीज़ पसंद हो आपके बच्चों को तो आप उसके अंदर चीज़ भर लो और बाकी की तैयारी जैसे मैंने की है वैसे ही आप आगे की तैयारी कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया लगेंगे। बॉल शेप भी आप बना सकते हो, अंदर से चीज़ भर दो, चीज़ी बॉल हो जाएगा आपका बढ़िया से। तो चलिए सारे शेप्स बनकर मेरे तैयार हैं। ये देखिए सारे आटे के मैंने शेप्स तैयार कर लिए हैं। मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप भी बनाया है, स्क्वायर को भी नहीं छोड़ा, <laughs> वो भी बना डाला मैंने। तो सारे शेप्स बनकर तैयार है। तो चलिए अब बताती हूँ मैं आपको कि आगे क्या करना है। एक एक टिक्की आपको लेना है और ये लीजिए हमारे गेहूँ के आटे की जो हमने स्लरी बनाई है और पोहे के क्रम्स। टिक्की को डुबोइए स्लरी में, एकदम पतली सी कोटिंग आ जाएगी, बहुत मोटी हमें कोटिंग बिल्कुल नहीं चाहिए, बिल्कुल पतली सी कोटिंग है। और इसको डाल दीजिए इसमें जो पोहे का हमने चूरा तैयार करके रखा है। आप पोहे के जगह आप सूजी भी यूज़ कर सकते हो, बारीक वाली सूजी वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। लेकिन एक बार आप ये इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। अक्सर हम क्या करते हैं, ब्रेड क्रम्ब से हम इसको लपेटते हैं। अक्सर आप भी ऐसे ही करते होंगे, टिक्की बनाते हो ब्रेड क्रम्स का यूज़ करते होंगे, बट मेरे कहने पे आप प्लीज़ ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पोहे के क्रम्स मतलब पोहे का चूरा आप इस पर ज़रूर लगाइएगा, दिखने में बहुत बढ़िया लगती है टिक्कियाँ और खाने में भी टेस्ट जो है ना अमेजिंग सा आता है इसका। तो सारी टिक्कियाँ चलिए मैं इसी तरह से रेडी कर लेती हूँ। स्लरी में डुबो के निकालना है और फटाफट से इसके ऊपर ये चूरा जो है हम फैला देंगे। तो बस थोड़ा सा ही चूरा चिपकता है, बहुत ज़्यादा नहीं चिपकता है, एकदम पतली सी लेयर सी आ जाती है इस पर। और फ्राई करने के बाद ना इतने क्रंची से हो जाती हैं ये टिक्कियाँ कि मैं आपको क्या बताऊँ। मतलब पोहे का जो क्रंच है ना बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है और टेस्ट भी बढ़िया सा आता है। तो ये वाला क्रंच आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से। चलिए टिक्कियाँ आप भी बनाइए, बच्चों को ज़रूर खुश कीजिएगा और डिफरेंट डिफरेंट शेप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मेरा वीडियो देखकर किस किस ने ये रेसिपी ट्राई की ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो चलिए सारे शेप्स मेरे बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इनको करते हैं फ्राई। तो गरम गरम तेल में आप इसको फ्राई कीजिए।
मीडियम टू लो करते हुए फ्राई कीजिएगा ताकि अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। ऐसे नहीं कि बाहर से जल्दी से ब्राउन हो जाए और अंदर से कच्चापन लगे खाने में। तो मीडियम आंच पे पहले कर लीजिए, थोड़ा सा फिर धीमी आंच करके आप इसको फ्राई कर लीजिए। तो धीरे धीरे अल्टाते पलटाते हुए इसको हम फ्राई करेंगे। ये बिल्कुल भी फटते नहीं है। बिल्कुल आप निश्चिंत होकर आप काफ़ी सारी टिक्कियाँ एक बार में डाल सकते हो, फ्राई कर सकते हो, बिल्कुल भी ये फटेंगी नहीं। बस अल्टाते पलटाते जाइए आप और इसको बढ़िया से फ्राई कर लीजिए ताकि इवनली ये फ्राई हो जाए। और आप देख रहे हो धीरे धीरे इनका कलर जो है चेंज होता जा रहा है। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ रहा है। थोड़ा सा और डार्क होने देते हैं, उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। देखिए कितना मस्त लग रहा है अभी से ही। और ये देखिए बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर इनके ऊपर आ चुका है और ये क्रिस्पी करारी सी जो हमारी टिक्कियाँ हैं बनकर तैयार है। अलग अलग शेप की टिक्कियाँ देखकर मन हो रहा है कि नहीं हो रहा है खाने का, ज़रूर आप बनाइएगा। दोपहर में अक्सर जब हम चावल बनाते बच जाते ना थोड़े बहुत, तो आप इसी तरह टिक्की बनाइए, शाम में बच्चों को खुश कर लीजिए, आपको भी बहुत पसंद आएगी। घर में बच्चे बड़े सबको पसंद आएगी। चाहे तो आप धनिया पुदीने की चटनी बना लो साथ में, या सॉस के साथ आप इसको सर्व कर लो। मैंने तो दोनों ही यहाँ पे रखी हैं, तो बढ़िया से आप इसको ट्राई करो। आज का वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मैं आपको दिखाती हूँ इसका क्रंच, है ना बढ़िया सा क्रंच। तो मैं तो इसको धनिया की चटनी के साथ खाने वाली हूँ और मेरे बच्चों को सॉस के साथ बढ़िया ये पसंद है, तो आप भी इंजॉय कीजिए, इसे ज़रूर बनाइए। बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो इसी तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अंदर से मैं आपको दिखाती हूँ कैसे लग रहे हैं, है ना यमी, बहुत बढ़िया। चीज़ डालोगे तो बढ़िया सी चीज़ निकल आएगा, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए ज़रूर ट्राई करें, पसंद आए शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु।